किसी बड़े शहर के दो अलग-अलग स्थानों से 10 महीनों के भीतर दो ऐसी बड़ी घटनाएं होती हैं जो हर किसी को झकझोर के रख देती है। और 10 महीने बाद ऐसी ही एक घटना की जब पुनरावृत्ति होती है तो शहर के लोग आश्चर्यचकित रह जाते हैं, स्तब्ध रह जाते हैं कि आखिर ये हमारे शहर में क्या हो रहा है। नमस्कार, मेरा नाम ASHOK SHERA है और आप द खटक देखना शुरू कर चुके हैं, जो RAJASTHAN का सबसे तेजी से उभरता हुआ डिजिटल NEWS चैनल है। दरअसल RAJASTHAN के बीकानेर से अभी-अभी एक बड़ी खबर सामने आई है। वो खबर इस प्रकार की है कि एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई और उन्हीं के परिवार का एक सदस्य जो मौत और जिंदगी के बीच अस्पताल में जूझ रहा है। और ये मौत किसी सड़क दुर्घटना में, किसी करंट से नहीं, बल्कि आत्महत्या से हुई है, ऐसी प्रारंभिक जानकारी मिली है। पति पत्नी और आठ साल की बेटी की तो जहर खाने से मौत हो गई है और उनका एक मासूम बेटा अभी अस्पताल में भर्ती है। यह बीकानेर के लिए नई घटना नहीं है, क्योंकि इससे पहले ठीक 10 महीने दिसंबर 2023 को एक ऐसी और घटना घटी थी जिसमें एक ही परिवार के पांच लोगों की मौत हो गई थी। पांचों ने सुसाइड किया था और दोनों घटनाओं को आपस में जोड़ा जाए तो दोनों घटनाओं दोनों घटनाओं की जो एक बात सेम नजर आई है वो दोनों घटनाओं में यह है कि दोनों परिवारों पर कर्ज था। अगर आज की घटना की बात करें तो बीकानेर शहर के जय नारायण व्यास कॉलोनी में राहुल, रुचि और आराध्या, पति पत्नी का नाम राहुल और रुचि है और उनकी बेटी आराध्या की मौत हो चुकी है जहर खाने से। उनके शव आंगन में पड़े थे और उनका बेटा अस्पताल में फिलहाल भर्ती है। और अगर इसी के चलते 10 महीने वाली जो पहले घटना हुई थी वो बीकानेर के अंत्योदय नगर में हुई थी और वहां पर हनुमान, विमला, मोहित, ऋषि और गुड़िया, पति पत्नी, दो बेटे और एक बेटी, पांच लोगों की मौत हो गई थी। और उसमें भी एक सुसाइड नोट मिला था। उस सुसाइड नोट में कर्ज के साथ साथ उस महिला ने पीहर और ससुराल दोनों पक्ष पर आरोप लगाए थे कि हमसे पैसे मांगते हैं, हमें परेशान करते हैं। और कहीं ना कहीं ये दोनों घटनाएं जो दिल्ली के बुराड़ी में एक मास सुसाइड केस हुआ था जिसमें 11 लोगों की मौत हो गई थी, उस घटना की याद दिलाता है। वैसे तो तीन दिन पहले दिल्ली में एक और ऐसी घटना हुई थी जिसमें पिता ने अपनी चार बेटियों के साथ सुसाइड कर लिया था और पांचों ने ही विषाक्त पदार्थ खाया था, जिससे पांचों की मौत हो गई थी। और उस घटना की अगर डिटेल में जाएं तो घटना कुछ इस प्रकार की है कि जो पिता चार बेटियों के साथ जिसने सुसाइड की थी, उसकी पत्नी की कुछ समय पहले मौत हो चुकी थी और उसकी चार बेटियां जो क्रमशः 18, 15, 10 और 8 साल की थी और चारों ही दिव्यांग थी, चल नहीं सकती थी। पत्नी की मौत के बाद चारों बेटियों की जिम्मेदारी उस पिता पर आ गई थी और इससे परेशान होकर पांचों ने सुसाइड कर लिया। ये तमाम घटनाएं बीकानेर या दिल्ली की नहीं, बल्कि ऐसी घटनाएं हमारे आसपास हम लोग सुनते रहते हैं। इस वक्त मैं इस वीडियो को जहां से शूट कर रहा हूं, अगर इस क्षेत्र की बात करें, RAJASTHAN के पश्चिमी इलाके की बात करें, तो यहां पर भी ऐसी कई सारी घटनाएं रोजाना हमारे सामने आती हैं। BADMER जिले के दो अलग-अलग थाना क्षेत्र, रागेश्वरी और सरली, जो SADAR थाना क्षेत्र में पड़ता है, इन दोनों क्षेत्रों में पिछले कुछ महीनों में दो ऐसी घटनाएं घटी हैं जो हर किसी को झकझोर के रख देती हैं। इन दोनों घटनाओं में दो महिलाओं ने अपने बच्चों सहित आत्महत्या की, जिसमें बच्चों की तो मौत हो गई और दोनों की माएं बच गई। सरली गांव जो SADAR थाना क्षेत्र में पड़ता है, वहां पर एक महिला ने पांच बच्चों सहित टांके में छलांग लगाई, पांच बच्चों की मौत हो गई और मां जिंदा बच गई। इसी प्रकार रागेश्वरी थाना क्षेत्र में कुछ दिन पहले ही एक मां ने तीन बच्चों के साथ टांके में छलांग लगाई, तीन बच्चों की मौत हो गई और मां जिंदा बच गई। इससे पहले इस प्रकार के सामूहिक आत्महत्याओं की कई सारी घटनाएं हमारे सामने आती रही हैं। इन घटनाओं को लेकर प्रशासन, POLICE द्वारा कई प्रकार के अभियान चलाए जाते हैं। वहीं एनजीओ इस प्रकार की घटनाओं की रोकथाम के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए अलग-अलग क्षेत्रों में जाते हैं, लोगों को समझाते भी हैं। लेकिन ये घटनाएं थमने की बजाय दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि इन घटनाओं के पीछे कारण क्या है और ये घटनाएं कैसे रुक सकती हैं। मुख्यतः जैसे बड़ी-बड़ी घटनाएं हमने आपको बताई, बुराड़ी की घटना थी जिसमें हमने, हम आपको वो घटना वापस याद भी दिलाना चाहेंगे कि उस घटना में क्या हुआ था, जहां पर 11 लोगों ने, एक ही परिवार के सदस्यों ने सुसाइड कर लिया। 9 लोगों की एक जगह पर उनकी फांसी के फंदे थे। 10वें एक महिला की जो अलमारी होती उसके पास के एक किसी स्थान से उसने फांसी लगाई और एक 77 साल की बुजुर्ग महिला जो मंदिर के पास जिसने विषाक्त कुछ पदार्थ खाया था और उसकी लाश पड़ी थी।
और उस बात का जब POLICE ने खुलासा किया तो उस घटना के कारणों को जानकर हर कोई परेशान था। दरअसल 77 साल की एक महिला जिसके पति की कुछ साल पहले मौत हो गई थी, उसके 3 बेटे थे। एक बेटा अलग रहता था, 2 बेटे दिल्ली में उसके साथ रहते थे बुराड़ी में, एक बेटा RAJASTHAN में रहता था। और उनमें से एक बेटा पिता की मौत के बाद उसको सदमा लगा और हर समय कहता था कि मेरे पिताजी की अभी मौत नहीं हुई है, उनकी आत्मा मेरे आसपास घूमती रहती है। और उसको बाद पूरा परिवार एक ऐसे जाल में फंस गया कि हर परि-, वो परिवार अपनी किताबें लिखता रहा। और आखिर में जब POLICE ने उनके पूरे घर को खंगाला तो कुछ ऐसी डायरियां मिली जिसमें ये लिखा था कि आप लोग अगर इस प्रकार से अपने आप को मुक्ति दिलाना चाहते हो तो आप अपने इस शरीर को छोड़ दीजिए, आप मरोगे नहीं, आपको जो अपने पिता की मृत्यु हुई है उनकी आत्मा घूम रही है वो बचा लेंगे, आपकी जान नहीं जाएगी और आपकी जो है आत्मा को शांति मिलेगी। और इस कारण 11 लोगों की मौत हो गई। बीकानेर की 2 घटनाएं कर्ज से जोड़ती हैं, BADMER की घटनाएं पारिवारिक कलह बताती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये सारी की सारी घटनाएं आज के इस युग में इंसान की सहनशीलता को दर्शाती हैं कि इंसान कितने सहनशील हैं। एक जमाना हुआ करता था तब कई प्रकार की बातें, पारिवारिक कलह भी होती थी, कई सारी चीजें होती थी, लेकिन आत्महत्या करने के बारे में किसी के दिमाग में भी बात नहीं आती थी। हालांकि जो लोग आत्महत्या करते हैं उसके बाद उनको मालूम नहीं चलता है या चलता है, इस बात को लेकर अभी तक कई सारे वैज्ञानिक शोध भी कर चुके हैं और शोध चल भी रहा है और चलता रहेगा। लेकिन उनके पीछे जो लोग बचते हैं उनके हाल क्या है, इसके लिए शोध करने की जरूरत नहीं है। ये हम सब लोग हमेशा देखते हैं कि जिन घर परिवारों में किसी की मृत्यु हो जाती है, कोई सुसाइड कर लेते हैं, तो उनके पीछे परिवार के हाल क्या होते हैं। सुसाइड करने वाला सोचता है कि मेरी परेशानियों से मैं भाग जाऊंगा, मेरी परेशानियां समाप्त हो जाएगी, लेकिन आपने अपने जीवन में जितने भी अच्छे कार्य किए होंगे, आपने अच्छाइयां की होगी, वो सब आपकी सुसाइड के बाद नकारात्मकता से देखी जाती हैं। लोग उसे कायर कहते हैं कि यार हमने तो उस आदमी से क्यों दोस्ती कर ली थी, क्यों उससे बातचीत कर ली थी, वो तो इतना कायर व्यक्ति था या थी जिसने सुसाइड कर लिया है। जो बच्चों के साथ इस प्रकार की घटनाएं करते हैं उनको लेकर आज भी हमारे समाज में कहते हैं कि कैसी क्रूर महिला थी, उसके लिए न जाने कैसे कैसे शब्द मारवाड़ी भाषा के उपयोग में लिए जाते हैं और कहते हैं कि इससे तो पहले, इससे तो अच्छा ये था कि पहले ही मर जाती, मां के कोख में मर जाती, इन बेचारे बच्चों का क्या दोष था जो उनके साथ उसने ऐसी घटना की। हालांकि ये गंभीर विषय है, इस पर कई सारी बातें सोचने का, एक रिसर्च करने की जरूरत है। लेकिन इस वीडियो के माध्यम से हम इतना जरूर कहेंगे कि किसी भी समस्या का समाधान आत्महत्या नहीं, बल्कि उस समस्या का सामना डटकर करना होता है। इस सृष्टि में, ब्रह्मांड में ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान नहीं है। और इसके लिए कई सारी ऐसी प्रेरणादायक कहानियां हैं जो आपको सिर्फ द खटक पर आने वाले दिनों में हम दिखाएंगे कि सुसाइड से हम लोग कैसे बचें, कैसे कैसे लोग बड़ी बड़ी परेशानियों से बाहर निकल करके आज सामान्य जीवन जी रहे हैं। अगले वीडियो में फिर बात करेंगे कि सुसाइड का कारण क्या है और आखिर हम सब मिलकर के इसको कैसे रोक सकते हैं। ये वीडियो, ये बातें आपको अच्छी लगी हैं, पसंद आई हैं तो हमारे चैनल जहां पर भी आप देख रहे हैं, अगर यूट्यूब तो सब्सक्राइब, फेसबुक तो फॉलो, इंस्टाग्राम तो फॉलो और ट्विटर यानी एक्स पर अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।